हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से स्वागत है अपने चैनल पे। और आज हम लोग G P C R G protein type signalling तीसरा पार्ट आज हम लोग देखेंगे। पहले पार्ट में हम लोग ने जी अल्फ़ा एस और जी अल्फ़ा आई के बारे में डिस्कस कर चुका है। इस पर्टिकुलर वीडियो में जी अल्फ़ा टी और जी अल्फ़ा क्यू के बारे में डिस्कस करेंगे। तो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो जा कर के पहले के लेक्चर्स देखिएगा, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो G alpha T, G alpha T transducin signalling इसी को बोलते हैं। और यहाँ पर सी जी एम पी का रोल हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो एक डायग्राम बनाते हैं, डायग्राम के थ्रू आप लोग इसको समझने की कोशिश कीजिएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है CSIR NET exam के लिए और जितने भी लाइफ साइंस से जुड़े हुए एग्ज़ाम हैं उनके लिए, और इसको अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा। तो ये हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे हमारा रिसेप्टर प्रेजेंट है रोडोप्सिन। रोडोप्सिन के साथ जी अल्फ़ा टी अटैच्ड है, ठीक है, और beta gamma G alpha T G protein के साथ, और ये अभी इनएक्टिव स्टेट में जी डी पी बाउंड है। इसी को हम लोग ट्रांसड्यूसिन जी प्रोटीन बोलते हैं, जी अल्फ़ा टी को, जो कि अभी इनएक्टिव स्टेट में है। तो जैसे ही सिग्नल मिलती है लाइट की रोडोप्सिन को, तो वहाँ पर 11 सिस रेटिनल प्रेजेंट होते हैं, जो कि लाइट के सिग्नलिंग के कारण ऑल ट्रांस रेटिनल में चेंज हो जाते हैं। लाइट पड़ने के बाद जैसे ही लाइट की सिग्नलिंग होती है तो हमारा जो G alpha T G D P state में है वहाँ पर जी ई एफ आता है और जी अल्फ़ा टी को एक्टिवेट कर देता है। जी डी पी को जी डी पी हटा करके जी डी पी जोड़ देता है वहाँ पे। ये काम करता है गोनाइन न्यूक्लियोटाइड एक्सचेंज फैक्टर। तो जैसे ही जी अल्फ़ा टी एक्टिवेट होती है वो क्या करती है, वहाँ पे सी जी एम पी फॉस्फोडाइस्ट्रेज को एक्टिवेट करती है, ठीक है। यहाँ पर देख रहे हैं आप लोग एक सोडियम चैनल है, तो सोडियम चैनल पे रिसेप्टर होता है, ठीक है, उस रिसेप्टर से सी जी एम पी जो प्रेजेंट रहते हैं रिसेप्टर से बाउंड रहता है, इस कारण से सोडियम चैनल जो है खुला हुआ रहता है और सोडियम जो है बाहर से अंदर आते रहती है, ठीक है। तो डिपोलराइ-, डिपोलराइजेशन होते रहता है वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि सोडियम बाहर से अंदर की ओर आ रही है सेल में। तो ये किसके कारण हो रहा है, सी जी एम पी के कारण। तो सी जी एम पी फॉस्फोडाइस्टरेज क्या करती है ना, सी जी एम पी को जी एम पी में चेंज कर देती है, ठीक है, सी जी एम पी का डिग्रेडेशन कर देती है और जिसके कारण क्या हो जाता है, सोडियम चैनल क्लोज हो जाती है, ठीक है। सोडियम चैनल जैसे ही क्लोज हो जाती है तो डिपोलराइजेशन रुक जाता है, ठीक है। तो ये है हमारा जी अल्फ़ा टी का सिग्नलिंग, ठीक है, जी अल्फ़ा टी ट्रांसड्यूसिन का सिग्नलिंग। आई होप आपको समझ में आया होगा, अगर नहीं समझ में आया होगा तो इसको रिपीट करके एक बार ज़रूर देखिएगा। अब हम लोग चलते हैं जी अल्फ़ा क्यू के सिग्नलिंग में। तो जी अल्फ़ा क्यू सिग्नलिंग जो है वो एक्टिवेट करती है फॉस्फोलाइपेज सी बीटा को। फॉस्फोलाइपेज सी बीटा को हम लोग पी एल सी बीटा भी बोलते हैं। जब फॉस्फोलाइपेज सी बीटा जब एक्टिवेट होती है तो क्या होता है, आई अभी उसको हम लोग देखते हैं इस डायग्राम से, ठीक है। ये हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पे जी पी सी आर के रिसेप्टर प्रेजेंट हैं। जी पी सी आर के साथ G alpha Q G protein bind है, ठीक है, बीटा गामा भी उससे जुड़े हुए हैं, जी डी पी स्टेट में इनएक्टिव है। जैसे ही सिग्नल आता है तो guanine nucleotide exchange factor G alpha Q को जी डी पी स्टेट से जी टी पी स्टेट में ले आती है और इस तरह से जी अल्फ़ा क्यू जो है एक्टिवेट हो जाता है। जी अल्फ़ा क्यू जैसे ही एक्टिवेट होता है वो क्या करता है, पी एल सी बीटा को एक्टिवेट करता है, फॉस्फोलाइपेज सी बीटा।
फॉस्फोलाइपेज सी बीटा अब क्या करेगी, पी आई पी टू वहाँ पे पी आई पी टू को क्लीव करेगी, ठीक है। पी आई पी टू को डी ए जी डाइएसाइल ग्लिसरॉल और आई पी थ्री में क्लीव कर देती है। कौन? Phospholipase C beta. Phospholipase C beta P I P two को क्लीव कर देती है डेग में और आई पी थ्री में। डेग जब कैल्शियम के साथ होगा तो प्रोटीन काइनेस सी को एक्टिवेट करता है, ठीक है। और ये कैल्शियम कहाँ आएगा उसको हम लोग देखते हैं, ठीक है। कैल्शियम जो है ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में प्रेजेंट है, ठीक है। और ये तब बाहर आता है जब कैल्शियम चैनल पे आई पी थ्री बाइंड होती है। तो ये हमारा इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कैल्शियम कैद है बोल सकते हैं, ठीक है। इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम पे आ, कैल्शियम चैनल है। तो जैसे ही आई पी थ्री वहाँ पे बाइंड होती है कैल्शियम चैनल पे, तो जो सिक्वेस्टेड कैल्शियम है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, सिक्वेस्टेड बोले तो कैद कैल्शियम जो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में वो बाहर आ जाते हैं साइटोसोल में। और साइटोसोल में आने के बाद बहुत सारे फंक्शंस अपने प्ले करती है कैल्शियम आयन, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में हम लोग इसकी चर्चा करेंगे। तो कैल्शियम रिलीज्ड इन साइटोसोल, तो कैल्शियम यहाँ पर निकलने के बाद बहुत सारे रोल प्ले होते हैं। उसमें से एक रोल क्या होता है, प्रोटीन काइनेस सी को एक्टिवेट होता है करती है। और प्रोटीन काइनेस सी क्या करती है, ये जीन एक्टिवेशन में काम करती है। इसके अलावा मेटाबॉलिक रेगुलेशंस में काम करती है, ठीक है। जीन एक्टिवेशन और मेटाबॉलिक रेगुलेशंस में काम करती है। तो आई होप ये SIGNALLING आपको समझ में आया होगा जी अल्फा क्यू, अगर नहीं आया होगा तो इसको रिपीट करके देखिएगा। अब देखते हैं जो कैल्शियम आयन होते हैं जो साइटोसोल में निकलते हैं इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से, तो कैल्शियम आयन साइटोसोल में और कितने सारे काम करती है, ठीक है। बहुत सारे रोल प्ले करती है कैल्शियम आयन, जैसे कि कैल्शियम आयन एक्टिवेट कालमोडुलिन, कालनेक्सिन और कालरेटिकुलिन एक्टिवेशन, ठीक है। ये कालमोडुलिन, कालनेक्सिन, कालरेटिकुलिन को एक्टिवेट करती है। कैल्शियम डिपेंडेंट प्रोटीन काइनेजेस को एक्टिवेट करती है। सेल एडिजन प्रोटीन्स को एक्टिवेट करती है, जैसे कि कैड्रिन। केम काइनेज को एक्टिवेट करती है। इंसुलिन और एसिटाइल कोलिन के रिलीज में अपना रोल प्ले करती है। कॉर्टिकल ग्रेनुल की एक्सोसाइटोसिस करवाती है, ठीक है। मेटाबॉलिक रेगुलेशंस करती है। तो इतने सारे काम करती है कैल्शियम आयन जैसे ही वो इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बाहर आती है। और इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बाहर कैसे आती है? जब I P three का SIGNALLING होता है, ठीक है, तभी जाकर कैल्शियम चैनल ओपन होते हैं और कैल्शियम जो है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम से बाहर आती है, साइटोसोल में जाती है। तो इसको भी बहुत ध्यान से इसको याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो आगे चलते हैं, अब देखते हैं सेकेंडरी मैसेंजर का एक्चुअली काम क्या होता है, ठीक है। सेकेंडरी मैसेंजर क्या होता है? तो सेकेंडरी मैसेंजर क्या होता है कि ये साइटोसोल में प्रोड्यूस होता है और ये कब प्रोड्यूस होता है? जब प्राइमरी SIGNALLING या प्राइमरी मैसेंजर बाइंड होता है रिसेप्टर के साथ। प्राइमरी रिसेप्टर जब बाइंड होता है, रिसेप्ट प्राइमरी मैसेंजर रिसेप्टर के साथ जैसे ही बाइंड होता है तब जा कर के सेकेंडरी मैसेंजर जो होता है वो प्रोड्यूस होता है, ठीक है, और आगे का SIGNALLING करता है। तो सेकेंडरी मैसेंजर एक्टिवेट करती है टारगेट प्रोटीन को, जिसके कारण एंजाइम एक्टिवेशन होता है और आयन चैनल का एक्टिवेशन होता है। सेकेंडरी मैसेंजर को हम लोग इस तरह से भी देख सकते हैं कि जैसे कि कोई सिग्नल है, ठीक है, जैसे मान लेते हैं आप घर में रहते हो, घर पे बहुत बड़ा घर है, तो अगर आप पिज़्ज़ा डिलीवर पिज़्ज़ा ऑर्डर करते हो तो डिलीवरी बॉय आपके GATE तक आता है, ठीक है, सिर्फ GATE ही तक आता है, वो तो अंदर नहीं जाता आपके पास, तो पिज़्ज़ा नहीं पहुंचाने जाता है। आप क्या करते हो, नौकर को भेजते हो कि जा कर के पिज़्ज़ा ले कर के आओ, ठीक है। तो वो नौकर क्या है, नौकर सेकेंडरी मैसेंजर है, ठीक है। तो उस, उसी तरह से जो प्राइमरी मैसेंजर है उस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर से ही SIGNALLING करती है और जैसे ही जो सेल के अंदर सेकेंडरी मैसेंजर प्रोड्यूस होता है और उसके बाद का काम होता है, ठीक है। तो ये इस तरह से काम करती है। और नौकर वहाँ पर सेकेंडरी मैसेंजर के रूप में काम कर रहा है, वो मालिक के पास लेकर के जा रहा है पिज़्ज़ा को, ठीक है, जबकि जो डिलीवरी बॉय है वो प्राइमरी मैसेंजर है, वो GATE तक आता है। तो इस तरह इसी को हम लोग सेकेंडरी मैसेंजर बोलते हैं। सेकेंडरी में जैसे मैसेंजर जो होते हैं दो टाइप के होते हैं, हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक। हाइड्रोफोबिक एग्जांपल है पी आई पी थ्री और डेग, फॉस्फोइनोसिटॉल ट्राइफॉस्फेट और डाइसाइल ग्लिसरॉल। और हाइड्रोफिलिक के हैं C A M P, C G M P, calcium ion, I P three.